बच्चों, पिछले पार्ट में हमने ऊतक, ऊतक के प्रकारों की बात की थी और उसका पहला प्रकार जो है वो एपिथेलियल टिश्यू है, उसके बारे में हमने विस्तार से जाना था। आज हम उसके दूसरे प्रकार संयोजी ऊतक के बारे में हम जानेंगे। उसकी संरचना क्या है, उसके प्रकार क्या हैं, उसका कार्य क्या है और उसकी पोजीशन क्या है, इन सब के बारे में हम विस्तार से इसकी जानकारी लेंगे। तो बच्चों, जैसे कि संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यू, तो नाम से ही जैसे आपको लग रहा है कि यहाँ संयोजन है। संयोजन का मतलब होता है जोड़ना। तो ये सब चीज़ें हम लोग इस ऊतक में देखेंगे कि ये जो संयोजी ऊतक है किस तरीके से वो जोड़ता है या संयोजन का काम करता है। अब आप बड़े-बड़े शहरों में बहुत ऊंची-ऊंची बिल्डिंगें देखी होंगी, 25-25, 30-30 माले के फ्लैट्स होते हैं, ऐसे कई तरह की बिल्डिंग जो देखी होंगी आपने। तो ये बिल्डिंग बनती किससे है? तो यदि हम इसके जो बेसिक चीज़ है उस पर यदि हम जाएं तो ये जैसे ब्रिक्स हैं, आयरन रॉड्स हैं, रॉक्स हैं यानी गिट्टी है, इनसे बनता है। लेकिन यदि कल्पना कीजिए कि ये सिर्फ जो ब्रिक्स है यानी जो ईंटें हैं, ईंटों की यदि ये केवल दीवार रहे तो क्या उसका अस्तित्व रह पाएगा? बिल्कुल नहीं। ये ईंटें जो हैं वो क्या हो जाएंगे, गिर जाएंगे। तो अब सोचिए कि बिल्डिंग को बनाने में एक मुख्य जो पार्ट है वो जोड़ने का, उस संयोजन का किसका होता है? बिल्कुल आप ठीक समझ रहे होंगे, सीमेंट का। तो सीमेंट क्या करता है, वो जोड़ने का काम करता है। तो एक बिल्डिंग में जो जोड़ने का काम सीमेंट कर रहा है तो वो क्या-क्या कर रहा है, जैसे कि बिल्डिंग जो है वो उसको सपोर्ट दे रहा है, उसके पैकिंग में काम कर रहा है, और जो मेन काम है, जो बनना है वो उसी से हो रहा है, जो उसको आधार दे रहा है। तो इस तरीके से सीमेंट जो है इसका मुख्य जो काम है वो जोड़ने का है। तो अब हम यही चीज़ अपने शरीर में देखते हैं। अभी तक आपने पिछले ऊतकों में क्या देखा था, एपिथेलियल ऊतक जो है सिंपल लेयर जो था वो आ, मतलब कोशिकाओं का जो एक स्तर है वो ऊतक है, या अनेक लेयर्स हैं कोशिकाओं की वो ऊतक है। लेकिन अब हम इस संयोजी ऊतक में देखेंगे कि इससे अलग भी कुछ और इस तरीके के ऊतक हैं जो संयोजन का काम कर रहे हैं यानी जोड़ने का काम कर रहे हैं। अब हमारे शरीर में ऊतक हैं, ऊतकों से बने हुए अंग हैं और अंगों से बने हुए अंग तंत्र हैं। तो अब आप सोच के देखिए कि इनमें आपस में हमने दस तरह के अंग तंत्रों की बात की थी, ऑर्गन सिस्टम की बात की थी। तो अब इन अंग तंत्रों में आपस में कैसे कनेक्शन होगा, आपस में कैसे तालमेल होगा, ये कैसे एक दूसरे से संबंधित होंगे, ये बहुत बड़ा मुद्दा है ये विचार करने का कि आपको ये सोचना चाहिए। चलिए हम एक एग्जाम्पल के जरिए इसको समझते हैं। हम पाचन तंत्र की बात करते हैं। हम ये पाचन तंत्र में आप जैसे जानते हो कि ये मुख से स्टार्ट होके एनस तक का इसका जो है एक एलिमेंट्री कैनाल है। अब हम क्या कर रहे हैं, मुख से भोजन ले रहे हैं, आगे ये बढ़ रहा है, इजोफेगस के थ्रू स्टमक में आया, इसका पाचन हुआ, इलियम में इसका एब्जॉर्प्शन हुआ। अब क्या, अब एब्जॉर्प्शन तो हो गया, लेकिन हर एक कोशिका तक भोजन पहुंचना जरूरी है, तो इसका एक माध्यम चाहिए। तो वो माध्यम जो दूसरे अंगों तक जोड़ेगा वो संयोजी ऊतक होता है। ऐसे ही हम यदि रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें, जब हम इनहेलेशन में जो गैस ले रहे हैं जिसमें ऑक्सीजन गैस है, ऑक्सीजन गैस तो लंग्स तक पहुंच गई, लेकिन इसके बाद क्या, ऑक्सीजन के जरिए ही आप जानते हो जब ऑक्सीजन जो है ग्लूकोज से जब ऑक्सीडाइज्ड होगा यानी ऑक्सीडेशन की प्रोसेस होगी, तब जाकर जो है वो ऊर्जा मुक्त होती है। तो ऊर्जा तो हर एक कोशिका को चाहिए, क्योंकि हर एक कोशिका जो है जो, जो बेसिक जो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं वो परफॉर्म जो है वो कोशिका ही करती है। तो जब हर एक कोशिका तक पहुंचने के लिए उसको भोजन चाहिए यानी ग्लूकोज चाहिए, अमीनो एसिड चाहिए, और हर एक कोशिका तक पहुंचना के लिए ऑक्सीजन भी ज़रूरी है। तो इन सबको उन पर्टिकुलर कोशिकाओं तक पहुंचाने के लिए कोई ना कोई एक माध्यम चाहिए जो इन अंगों को क्या कर रहा है, वो जोड़ रहा है। इसी तरीके से पाचन तंत्र हमने बात किया, श्वसन तंत्र की बात की, परिसंचरण तंत्र में भी आप जानते हैं कि जिसमें हृदय है और ब्लड वेसल्स हैं। तो ये क्या करती हैं कि जैसे ब्लड में हार्मोन्स होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, गैसेस होते हैं, ये क्या करते हैं, पहुंचाने का काम करते हैं। तो अब यहाँ बात हो रही है कि अंगों के बीच तालमेल, अंग तंत्रों के बीच तालमेल यानी समन्वय हो, तालमेल हो, संबंध हो, तो इसलिए ये संयोजी ऊतक जो है वो यही काम करता है, अंगों को बीच जोड़ने का काम करता है। तो ये संयोजी ऊतक जो है इसको यदि हम इसकी संरचना को यदि देखें तो ये जो संयोजी ऊतक है अन्य ऊतकों से ये ज़्यादा पाया जाता है। माने हमने जैसे और ऊतक की बात की थी, हमने पहला बताया था एपिथेलियल ऊतक है, दूसरा कनेक्टिव टिश्यू संयोजी ऊतक है, तीसरा मस्कुलर टिश्यू है और नर्वस टिश्यू है। तो औरों की यदि बात करें तो औरों से ये जो है ये ज़्यादा होता है और शरीर का 20% भाग जो है वो इसी से ही बना होता है।
अब फिर से हम यहाँ याद करते हैं कि जो हम पहले ऊतक की बात किए थे, एपिथेलियल टिश्यू में इंटरसेलुलर सब्सटेंसेस नहीं पाया जाता है। वहाँ कोशिकाएं बहुत क्लोजली पैक्ड होती हैं। हमने एक जगह बात की थी कि ये मोज़ेक टाइल्स के समान, यानी कि जो फ्लोर टाइल्स है उसके समान होती हैं। तो इस तरीके से हम कॉलमनर होती हैं, तो आपस में ये बहुत सटी हुई रहती हैं, इनके बीच में अवकाश नहीं होता है। तो इसका मतलब इसके बीच में इंटरसेलुलर सब्सटेंसेस जो है वो नहीं होगा। लेकिन अब यहाँ संयोजी ऊतक की बात करें तो यहाँ पर जो है वो इंटरसेलुलर सब्सटेंसेस होता है जिसको मैट्रिक्स कहते हैं। तो ये हमने बेसिकली मोटा-मोटे तौर पर हमने बात की कि संयोजी ऊतक क्या होता है। अब हम इसकी संरचना की बात करते हैं तो इसकी संरचना में क्या-क्या होगा। जैसे आप ये देख रहे हो मैट्रिक्स है, इसमें कोशिकाएं होती हैं और इसमें होता है फाइबर्स, फाइबर्स यानी तंतु। तो मैट्रिक्स की यदि हम बात करते हैं सबसे पहले तो मैट्रिक्स जो है वो कैसा होता है, समांगी होता है। समांगी माने होमोजीनस, ये आप केमिस्ट्री में पढ़े होंगे, और अर्ध तरल होता है और फिर पारदर्शी होता है। और सबसे बड़ी बात ये नॉन लिविंग पार्ट है, इसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट होता है। तो ये आ, इसका मैट्रिक्स है, आधात्री जिसको कहते हैं। अब दूसरा हम बात करते हैं इसमें पाई जाने वाली कोशिकाओं की। तो इसमें कई तमाम तरह की कोशिकाएं पाई जाती है, जैसे आप ये चित्र में देख रहे हो। जैसे प्लाज्मा सेल्स है, तो प्लाज्मा सेल्स क्या काम करेगी, एंटीबॉडीज का निर्माण करेगी। अभी तो आप एंटीबॉडीज के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जान गए होंगे कि एंटीबॉडीज का क्या रोल है हमारे शरीर में, सुरक्षा का काम। तो ये प्लाज्मा सेल्स ही जो है ये एंटीबॉडीज़ का निर्माण करती हैं। फिर एडिपोज सेल्स हैं, इसमें वसा का संग्रहण होता है यानी फैट का डिपोजिशन होता है। और फिर फाइब्रोब्लास्ट सेल्स हैं जो फाइबर्स एंड मैट्रिक्स का निर्माण जो है इनके ज़रिए होता है। और फिर हम हिस्टोसाइट्स की बात करें तो बॉडी में जो है कोशिकीय कचरे के पाचन के लिए ये जिम्मेदार होती है। मतलब जो कोशिका में जो कचरा निकलता है, अब आप सोचेंगे कि ये कचरा क्या हो सकता है, फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं जिसके जरिए क्या मिल, निकलता है, वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है। तो इस वेस्ट प्रोडक्ट का निस्तारण भी जरूरी है, निपटारा भी जरूरी है। तो वो उसके लिए कौन कोशिका जिम्मेदार है, हिस्टोसाइट्स है। ऐसे ही लिम्फोसाइट्स है, ये भी कोशिका क्या करती है, कोशिकी कचरे का पाचन किस तरीके से हो उसके लिए ये काम करती है। फिर मास्ट सेल्स हैं, ये मास्ट सेल्स जो हैं तीन तरह के स्राव का स्रवण करती हैं, हेपेरिन है, सेरोटोनिन है और हिस्टामिन है। ये तीन तरह बहुत इंपॉर्टेंट सिक्रीशंस हैं जो हमारे बॉडी में होते हैं, वो मास्ट सेल्स करती हैं। फिर मेसेनकाइम सेल्स हैं, ये मेसेनकाइम सेल्स जो हैं विभिन्न कोशिकीय जो संयोजी कोशिकाएं हैं इनका निर्माण इन मेसेनकाइम सेल्स से होता है।
और फिर क्रोमेटोफोर्स हैं, ये आ, हम आ, बात करेंगे हमारे शरीर में कई जगह ऐसी कोशिकाएं हैं जो रंगीन है, कलर्ड हैं, तो वो कलर किसके कारण है? क्रोमेटोफोर्स जो इस तरीके के पिगमेंट हैं उनकी उपस्थिति के कारण होता है। और फिर रेटिकुलर सेल्स भी हैं, ये बाह्य पदार्थ और पैथोजेंस के भक्षण के लिए ये कोशिकाएं जो है ये काम करती हैं, यानी हमारे बॉडी में लगातार बाहरी पदार्थ जो हैं वो प्रवेश करते रहते हैं, एंटर करते रहते हैं, तो उनका भक्षण भी जरूरी होता है, तो वो इनके जरिए होता है। अब तीसरी बात करते हैं हम इसकी फाइबर्स की। तो इसमें फाइबर्स होते हैं, वो कौन-कौन से फाइबर्स हैं? वो कोलेजन फाइबर्स हैं, इलास्टिक फाइबर्स हैं और रेटिकुलर फाइबर्स हैं। तो ये एक संयोजी ऊतक में ये तीन तरह की संरचनाओं से मिलकर ये बना होता है। मैट्रिक्स, मैट्रिक्स के बाद इसमें कोशिकाएं बहुत सारी होती हैं और तीसरा है इसमें तंतु पाए जाते हैं यानी फाइबर्स पाए जाते हैं। तो ये हमने संरचना की बात की। अब हम बात करेंगे इसके प्रकारों की। ये जो ऊतक है इसमें आपको कई बार बार-बार इसके टाइप्स पे हमें जाना पड़ेगा और फिर हम पहला प्रकार पढ़ेंगे तो फिर और उसके प्रकारों की बात करेंगे, फिर और उसके प्रकारों की, फिर उसकी लोकेशन की बात करेंगे। तो यदि आप सिस्टमेटिकली ढंग से यदि इसको समझने का प्रयास करेंगे तो बिल्कुल ये आसान होगा आपको समझना। तो अभी तक हमने क्या बात की है? संयोजी ऊतक की बात की। संयोजी ऊतक में अब हम किसकी बात कर रहे हैं? इसके प्रकारों की बात कर रहे हैं। तो अब इसके प्रकार कौन-कौन से हैं? तो जैसा पहला है वास्तविक यानी प्रॉपर या सिंपल कनेक्टिव टिश्यू इसको कहते हैं। दूसरा प्रकार है रेशेदार यानी फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू। तीसरा प्रकार है कंकाली यानी कि स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू। चौथा जो है वो संवहनी संयोजी ऊतक यानी कि वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू। तो ये चार प्रकार हैं संयोजी ऊतक के। अब हम इनके फिर से प्रकारों के बारे में हम देखेंगे एक एक करके। सिंपल जो प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू है वो उसके और कौन-कौन से प्रकार हैं और उसकी लोकेशन क्या है, इस पर हम बात करेंगे। तो चलिए अब हम संयोजी ऊतक के पहले प्रकार यानी सिंपल या प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू की बात करते हैं। ये सिंपल या प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू के चार प्रकार हैं, जैसे आप ये फ्लो चार्ट में देख रहे हो। Areolar connective tissue, adipose connective tissue, pigmented and reticular connective tissue. अब सबसे पहले हम बात करेंगे एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू की। जैसे कि हमने संयोजी ऊतक में बात की थी कि इसमें बहुत सारे कोशिकाएं और फाइबर्स पाए जाते हैं, तो ये बहुत सारी कोशिकाएं जो हैं वो इसी एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू में ही पाई जाती हैं। और ये एरियोलर जो कनेक्टिव टिश्यू है ये त्वचा के ठीक नीचे तथा आंतरिक अंगों के चारों तरफ ये पाया जाता है।
अब इसमें जो है कौन-कौन सी सेल होती हैं, जैसे कि फाइब्रोब्लास्ट सेल है। ये फाइब्रोब्लास्ट सेल जो है वाइट एंड येलो फाइबर्स का निर्माण करती हैं। वाइट एंड येलो फाइबर्स जो हैं वो इनके द्वारा ही निर्मित होते हैं। मास्ट सेल्स हैं, इसमें जैसे हमने पहले ही बात की थी कि हेपेरिन, हिस्टामिन और सेरोटोनिन नामक पदार्थों का स्रवण होता है। अब इनका इम्पोर्टेंस क्या है ये हमें जानना जरूरी है। हेपेरिन जो है वो क्या करता है, हमारे शरीर में आप जानते हो ब्लड फ्लो करते रहता है, तो ये ब्लड कहीं पर जम नहीं जाए, मतलब ब्लड को जमने से ये रोकता है। तो ये हेपेरिन हमारे शरीर में पाया जाता है, यानी, अ, ब्लड में। और दूसरा जो है सेरोटोनिन है, ये सेरोटोनिन क्या करता है, ये, अ, वेसल्स को यानी ब्लड वेसल्स को संकुचित करके रक्तचाप को बढ़ाता है। और तीसरा जो है हिस्टामिन है, ये एलर्जेंस पदार्थ, अ, हिस्टामिन एलर्जेंस पदार्थ है, ये वो बनते हैं। आप जानते हो कभी-कभी किसी को किसी चीज़ से एलर्जी होती है, जैसे किसी को धूल से, धुएँ से, या पॉलन ग्रेन, अ, जैसे हवा में बहुत ज़्यादा होते हैं उससे होता है, किसी को किसी, अ, खाने पीने की चीज़ों से होता है। तो जैसे ही ये बाह्य पदार्थ शरीर में अंदर एंटर करते हैं, वैसे ही हिस्टामिन का जो स्रवण है वो बढ़ जाता है, ताकि उस जगह पर फिर वो इन्फ्लेमेटरी जो, अ, एक्टिविटीज़ है वो होती हैं। आप देखते होंगे कहीं पर, अ, वो जगह लाल हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है या, अ, दाने पड़ जाते हैं उस जगह पर। तो ये हिस्टामिन जो वो पदार्थ सीक्रेट होता है यदि एलर्जिन पदार्थ एंटर कर रहे हैं तो, तो इस तरीके से ये जो है मास्ट सेल के द्वारा, अ, सीक्रेट होता है। तीसरा है प्लाज्मा सेल्स। ये प्लाज्मा सेल्स जो है लिम्फोसाइट से बनती हैं और लिम्फोसाइट से ये बनती हैं और ये क्या बना रही हैं, एंटीबॉडीज, अ, का निर्माण करती हैं। फिर लिम्फोसाइट्स हैं, ये लिम्फोसाइट जो है लिम्फ और ब्लड में पाई जाती हैं और ये प्लाज्मा सेल्स बनाती हैं। ये प्लाज्मा सेल्स जो एंटीबॉडीज बना रही हैं और साथ ही ये क्या काम कर रही हैं, लिम्फोसाइट जो है जो बाहरी पदार्थ या रोगाणु आ रहे हैं उनको खत्म करने का काम करती हैं, हानिकारक पदार्थों को खत्म करती हैं। और ये अनियमित आकार की होती है, जैसे आप इसके शेप को देख रहे हो। फिर है हिस्टोसाइट्स, या इसको मैक्रोफेजेस भी बोलते हैं, फेगोसाइट्स भी बोलते हैं। तो ये भी जो है जो, अ, अमीबा के आकार, अ, का आप जैसे देख रहे हो, अमीबा कैसा होता है, अनियमित, अ, इरेगुलर शेप का होता है, तो वैसे ये भी रहती हैं। और ये जो है ये भी उसी तरीके से जो बाह्य पदार्थ आते हैं उनको खाने का, ख़त्म करने का, उनको डिस्ट्रॉय करने का ये काम करती हैं। इसके अलावा इसमें जो है white collagen and yellow elastin fibres जो है इसमें वो पाए जाते हैं।
तो ये हमने अभी पहले प्रकार की बात की। पहला प्रकार क्या था? एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू। अब अभी हम प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू में ही चल रहे हैं, यानी वास्तविक जो कनेक्टिव टिश्यू है उसके ही प्रकारों की बात कर रहे हैं। तो पहला प्रकार हमने बात की एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू की, इसको लूज कनेक्टिव टिश्यू भी कहते हैं। दूसरा जो है एडिपोज टिश्यू है। अब एडिपोज टिश्यू जो है ये कहाँ होगा? ये भी त्वचा के नीचे होता है और कुछ आंतरिक अंगों के चारों तरफ ही पाया जाता है। अब ये एडिपोज टिश्यू जो है शरीर, एक जो स्वस्थ व्यक्ति है उसका करीबन 20 से 25 प्रतिशत भाग जो है वो इसी एडिपोज टिश्यू का ही बना रहता है। इसमें एडिपोसाइट सेल्स होती हैं जिसको फैट सेल्स कहते हैं, और इसमें क्या होता है, फैट संचित होता है, यानी कि वसा संचित होता है। आपने आ, ऐसा महसूस किया होगा कि जो हेल्दी लोग हैं, जो आ, मतलब आ, जिनका ज़्यादा वजन है, उनमें ये एडिपोज टिश्यू जो है वो ज़्यादा मात्रा में होते हैं, यानी वसा ऊतक जो है वो ज़्यादा होते हैं। और ये क्या काम करेंगे मुख्य रूप से, क्योंकि इसमें वसा है तो ज़रूरत पड़ने पर इससे जो है वो ऊर्जा मिलती है। अब आपने उपवास के बारे में जानते होंगे कि जैसे कोई उपवास या फास्ट रखता है, कोई हफ्ते में रखता है, कोई हफ्ते में दो बार रखता है, या कोई ओकेजनली ही रखते हैं, तो उसमें आप जानते हो कि ऐसा नहीं है कि उपवास रख के वो सो गए या एक जगह पर बैठे हैं, वो अपना प्रॉपर काम भी करते रहते हैं, मतलब जो उनकी दैनिक दिनचर्या है वो काम करते रहते हैं। अब ये हमें पता है कि काम करने के लिए क्या चाहिए, ऊर्जा चाहिए। तो अब भोजन तो लिया नहीं, तो भोजन से ही ऊर्जा मिलती है। अब ये ऊर्जा कहाँ से मिलेगी? तो उस समय की परिस्थितियों में ये फैट सेल्स जो हैं यही क्या करती हैं, ऊर्जा देती हैं। और आवश्यकता पड़ने पर ऐसे बहुत सारी परिस्थितियां आती हैं जब हमको ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा काम कर रहे हैं, तब भी से इनसे हमें ऊर्जा मिलती है। दूसरी बात, ये शरीर के ताप को नियंत्रण रखती हैं, शरीर का जो ताप है वो नियंत्रित रहता है। और ऐसे ही आपने सुना होगा जो हेल्दी रहते हैं, जिनका वजन ज़्यादा रहता है, उनको आ, कम ठंड लगती है। वो रीज़न भी आप इसको कनेक्ट कर पा रहे होंगे, क्योंकि ये क्या कर रहा है, शरीर के ताप को नियंत्रित रख रहा है। साथ में इसके साथ क्या है, ये गर्मी इंसुलेशन प्रदान, इंसुलेशन यानी गर्मी प्रदान करता है। तो इस तरीके से ये जो है और जो अधिक दाब या धक्के शरीर को लगते हैं उससे भी ये शरीर का बचाव करता है। तो ये इसके हमने जो संरचना है और इसके प्र, इसके कार्यों की बात की। अब ये जो फैट सेल्स है ये भी ज़्यादा होना नुकसानदायक है। क्यों है कि यदि ये फैट सेल्स ज़्यादा होंगी तो आ, क्या होगा कि जैसे आ, जो कुछ इम्पोर्टेंट ऑर्गन्स हैं, जैसे कि हार्ट है, हार्ट को फंक्शन करने में क्या हो जाता है, मुश्किल होती है।
और आपने ऐसे भी सुना होगा कि फैट आर्टरीज में क्या हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है, जिसके कारण वो क्या हो जाता है, ब्लड का फ्लो जो है वो प्रॉपर नहीं होता है। तो कोलेस्ट्रॉल फैट मतलब यहीं से ही जो फैट ज़्यादा हो गया तो वो आर्टरीज में जमना स्टार्ट हो जाता है और ब्लॉकेज होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसलिए ज़्यादा फैट भी क्या होता है, बॉडी में नुकसानदेह होता है। अब हम इस एडिपोज टिश्यू के इम्पोर्टेंस की भी बात करते हैं। ये इम्पोर्टेंस जो है हमने कैमल और वेल में देखते हैं। आपने सुना होगा कि कैमल जो है सिक्स मंथ तक बिना पानी पिए जीवित रह सकता है। अब हमारे ही कल्पना कीजिए, क्या हम बिना पानी के रह सकते हैं? ठीक है, कोई उपवास रखता होगा तो एक दिन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो अब ये जो कैमल है वो किस तरीके से छः महीने तक बिना पानी के रह सकता है? और शायद आपने एक भ्रांति ये भी सुनी होगी कि वो अपने कुबड़ में पानी जमा कर लेता है, लेकिन वो ऐसा होता नहीं है। असल में क्या होता है, उसके कुबड़ में, यानी जैसे ये हम्प आप देख रहे हो, इसके हम्प में ये फैट सेल्स होती हैं, एडिपोसाइट सेल्स होती हैं। तो ये एडिपोसाइट सेल जो हैं वो ट्रांसफॉर्म हो जाती हैं, यानी बदल जाती, परिवर्तित हो जाती हैं किसमें, ऊर्जा और पानी में। तो इसके पानी की जो पूर्ति है वो होती रहती है। ऐसे ही वेल है, ब्लू वेल है जो लार्जेस्ट एनिमल है, तो इसमें भी जैसे ब्लबर आप देख रहे हो, ब्लबर में क्या होता है, ये एडिपोज टिश्यू का बना होता है। अब ये एडिपोज टिश्यू इन, इनके लिए क्या इंपॉर्टेंस है, जब ये आइसी वाटर मतलब ऐसे ठंड वाली जगहों में जहाँ रहती हैं तो ये उनको क्या करता है, गर्मी प्रदान करता है। और फिर आवश्यकता पड़ने पर इसमें जो स्टोर्ड फूड है यानी फैट सेल्स है, जिसके जरिए क्या मिल सकती है, ऊर्जा मिल सकती है। ऐसे ही कुछ और भी मेराइन एनिमल्स हैं, मैमल्स हैं, जैसे कि सील है, वॉलरस है, इनमें भी ये एडिपोज टिश्यू पाया जाता है। जो ये क्या काम करेगा, एक तो स्टोर्ड है, इसमें एनर्जी रहेगी, दूसरा इंसुलेशन प्रदान करता है यानी गर्मी प्रदान करता है और शरीर के ताप को भी ये नियंत्रित रखता है। तो इस तरीके से ये इसका दूसरे प्रकार की हमने बात की एडिपोज टिश्यू की।